Hello everyone, welcome back again हम सबके अपने यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है Easy Ayurveda with VICKY। आज का टॉपिक है हमारा सन्धिगत रोग, जो कि हमारा last video how to study Shalakyatantra का सेकंड पार्ट होने वाला है। जिसने भी वो वीडियो नहीं देखा है तो यहाँ पर आई बटन में उसके लिंक आ रही होगी, आप वहाँ पर क्लिक करके उस वीडियो को देख सकते हैं। तो आज मैं आपको सन्धिगत नेत्ररोग के बारे में बताऊंगा, जैसे कि हमने लास्ट वीडियो में ऑलरेडी डिस्कस कर रखा है। तो आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि कैसे आपको सन्धिगत नेत्ररोग याद करने हैं, कैसे क्वेश्चंस यहाँ से पूछे जाते हैं, कैसे आपको अटैम्प्ट करना है और कैसे आपको अपने एग्जाम में लिखना है। एक प्रेजेंटेशन बताऊंगा जो कि आपको फॉलो करना है ताकि आप एक अच्छा स्कोर कर पाए। तो आइए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले मेरी एक रिक्वेस्ट है कि जिसने भी अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो प्लीज़ सब्सक्राइब कर ले, ताकि आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आप सभी को मिल सके। आप अपने डाउट्स और क्वेश्चन मुझसे इंस्टा पर भी पूछ सकते हैं, मेरे लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप चेक कर सकते हैं। सन्धिगत नेत्ररोग, तो सन्धिगत नेत्ररोग को याद करने के लिए आपको एक इमेज अपने दिमाग में बैठानी होगी, वो है ये पुष्पा। ठीक है, सभी ने नाम सुना होगा पुष्पा, मैं झुकेगा नहीं साला। ठीक है, तो पुष्पा ध्यान में रखना है आपको सन्धिगत नेत्ररोग जब भी आपके एग्जाम में दिखे। ठीक है, तो क्या निमोनिक है इसकी कि पुष्पा को सन्धिगत नेत्ररोग हुआ, जैसे कि ऑलरेडी हमने लास्ट वीडियो में डिस्कस कर रखा है। ठीक है, तो पुष्पा को सन्धिगत नेत्ररोग हुआ, बस आपको ये इमेज आपको ध्यान रखनी है और आप पूरा सन्धिगत नेत्ररोग याद करते चलेंगे। ठीक है, तो आइए स्टार्ट करते हैं। ठीक है, चलो सन्धिगत नेत्ररोग सबसे पहले देखते हैं इसकी संख्या। तो कितनी संख्या होती है, कितने सन्धिगत नेत्ररोग होते हैं, वो होते हैं आपके नौ। कैसे याद करेंगे हम? पुष्पा को सन्धिगत नेत्ररोग हुआ, मैं झुकेगा नहीं साला। ठीक है, पुष्पा, तो पुष्पा को सन्धिगत नेत्ररोग हुआ। आइए डिकोड करते हैं, और डिकोड करने से पहले सबसे पहले आपको ये एक टेबल बनानी है जो एग्जाम में भी आपको बनानी है, क्योंकि अगर आपको ये टेबल याद हो जाती है, आपको ये टेबल बनानी आ गई, तो आपका 70% सन्धिगत नेत्ररोग का गेम खत्म हो गया। ठीक है, तो ध्यान रखना ये टेबल बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसमें दोष और चिकित्सा मैं ऑलरेडी आपको याद करवाऊंगा, यहीं से याद करके चलेंगे ताकि हमें आगे कोई दिक्कत ना हो। तो ध्यान रखिएगा, अगर आपको ये टेबल याद हो जाती है तो आपका सेवेंटी परसेंट गेम सन्धिगत नेत्ररोग का खत्म है। ऐसे ही हम आगे वर्तमगत, शुक्लगत, कृष्णगत, दृष्टि और सर्वगत में देखेंगे। ठीक है, तो आइए देखते हैं, चलो डिकोड करते हैं पुष्पा। तो पी से बन जाता है हमारा पूयालस, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट। यू से बन जाता है हमारा उपनाह, एस से बन जाता है हमारे चार स्राव, वात स्राव नहीं होता तो कौन सा, पित्त स्राव, कफ स्राव, रक्त स्राव और पूय स्राव। उसके बाद पी से बन जाता है पर्वणिका, ए से बन जाता है अलजी और लास्ट को से बन जाता है हमारा कृमि ग्रंथि। तो पुष्पा को सन्धिगत नेत्र और डिकोड करते हुए चलेंगे। ठीक है, उससे पहले हम एक श्लोक देख लेते हैं। अब आपने ये चीज देख ली है, ठीक है, आपने ये नाम याद हो गए तो इसी नाम से एक आपका श्लोक भी तैयार हो जाता है। ठीक है, क्या वो श्लोक है देखिएगा, बस जैसे अपने सीरियल वाइज नाम याद करे हैं ना, वैसे ही आपको लिख दे, लिखते चलना है, ठीक है। तो पूयालस स उपनाह स्राव पर्वणिका अलजी कृमि ग्रंथि च विज्ञा रोगा संधिगत नव, सुश्रुत उत्तर तंत्र टू बाय थ्री का ये श्लोक है। तो सबसे पहले आपको ये टेबल बनानी है। टेबल में पुष्पा को पुष्पा को सन्धिगत नेत्र रोग हुआ, ये आपके दिमाग में रहेगा और आपका जो पेंसिल चलेगी या पेन चलेगा वो आपको नाम लिख लेने उसके जब आपने नाम लिख लिए उसी नाम से आपको श्लोक भी बना लेना है, ठीक है। तो श्लोक आप बना लेंगे, बस आपको लास्ट में क्या या ऐड कर देना है, विज्ञा रोगा संधिगता नव, नौ प्रकार के सन्धिगत नेत्ररोग ये होते हैं। चलो अब देखते हैं इनके दोष और चिकित्सा। तो पूयालस, तो पूयालस पहला ही व्याधि है और पहला ही त्रिदोषज चलेगी। बोलते हैं ना आप सभी, अरे पहला ही त्रिदोषज, त्रिदोषज जब भी आता है तो हमारे मन में एक नेगेटिव वाइब सी आ रही है, त्रिदोषज आ रही है, ठीक है। तो ऐसी नेगेटिव वाइब सी सिर्फ आपको याद रखने के लिए आएगी किसमें, सन्धिगत नेत्र रोग। आगे जब नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको वर्तमगत रोग बताऊंगा तो उसमें भी हम पहला जो देखेंगे वो हमारा त्रिदोषज होगा, और उसके बाद भी जब हमारा जो हमारा थर्ड वाला है संधि वर्तम और शुक्लगत है, तो शुक्लगत में भी जो पहला होगा वो हमारा त्रिदोषज होगा, ठीक है। तो ध्यान रखते चलना, पहली पहली व्याधि पहले तीन की त्रिदोषज होगी, ठीक है। वो मैं बता दूंगा आपको नेक्स्ट वीडियो में वर्तमगत रोग की और शुक्लगत रोग की, ठीक है। चलो उसके बाद इसकी चिकित्सा क्या होती है, वेधन, ठीक है। तो आप कैसे याद करेंगे, पौवा, ठीक है। तो पौवा को ध्यान में रखना है, प से पूयालस और वा से वेधन, ठीक है। तो पौवा, ठीक है, तो पू से पूयालस और व से वेदन। तो यहां से आपको इतना गेम याद करके चलना है। तो पहली ही चिकित्सा, पहले ही व्याधि और पहले ही त्रिदोषज, पहले ही नेगेटिव वाइब्स आ गई, ठीक है। उसके बाद पौवा, ठीक है, तो प से पूयालस और व से वेदन, ठीक है। अब पौवा पी के क्या करते हैं, बोलते हैं ना जो पी लेता है उसके बाद बोलता है ना भाई आप ही भौंको, ठीक है, आप ही भौंको। अब क्योंकि उसने पी ली है, ठीक है, चढ़ गई है उसको, तो आप भौंको, तो आ से तो बन जाता है हमारा उपनाह और भौंको से बन जाता है भेदन और क से कफज। तो उपनाह देखो बिल्कुल एक सीन क्रिएट करके चलना है, ठीक है, कोई भी रटना नहीं है, सिर्फ सीन क्रिएट करके चलना है। तो पूयालस में कैसे याद करोगे कि पहली व्याधि पहली त्रिदोषज होगी और पौवा, वा से वेदन। अब पौवा पी के बोलते हैं ना आप ही भौंको भाई, हमारे बस का नहीं है, उसके सामने बोलना बेकार ही है, ठीक है। तो भौंको से आप से बन जाता है हमारा उपनाह और भौंकों से बन जाता है हमारा भ से भेदन और क से कफज, ठीक है, क्लियर हो गया। अब आगे चलते हैं। अब देखो अब तो इजी है, ठीक है, पित्तज स्राव, कफज स्राव, रक्त स्राव और पूय स्राव। तो इसमें जो दोषिक अनुबंध होगा वो हमारा क्या होगा, पित्तज में पित्तज, कफज में कफज, रक्तज में रक्तज और पूय स्राव में त्रिदोषज, ठीक है। और इसकी चिकित्सा क्या होगी, असाध्य। तो जितने भी प्रकार के स्राव होते हैं सारे ही असाध्य होते हैं, ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलो उसके बाद आ जाता है पर्वणिका, ठीक है। तो पर्वणिका में बोलते हैं पर्व, पर्व किसे बोलते हैं, त्यौहार। तो बोलते हैं ना अरे यार बच्चों को बोलते हैं कि आज तो पर्व है, पर्व त्यौहार है, त्यौहार के दिन क्यों छिदना चाहता है, छिदना मतलब पिटना चाहता है, ठीक है, लोकल लैंग्वेज में बोलते हैं। तो पर्व में छेद दिया, ठीक है। तो ऐसे याद करो कि पर्व में छेद दिया, पर्वणिका।
पर्व में छेद दिया और प, मतलब चिकित्सा होगी छेदन, और जब छेदते हैं या पीटते हैं तो क्या निकलता है, रक्त, ठीक है, क्लियर हो गया, कोई रटने वाली बात नहीं है, simple समझना है। तो पर्वणिका, पर्व में छेद दिया तो पर्वणिका में छेद, ठीक है, तो पर्वणिका की चिकित्सा क्या होगी, छेदन, और जब छेदते हैं तो क्या निकलता है, रक्त, खत्म, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अलजी। अब अलजी को याद करना है आपको अंकल जी से, ठीक है, तो अंकल जी सटिया गए, ठीक है, सटिया गए, तो अंकल जी सटिया गए, सटिया गए क्या मतलब स से सन्निपात, और एक बार जो आदमी सटिया जाता है वो ठीक नहीं होता है, ठीक है, तो असाध्य, तो ऐसे याद करना है अलजी। तो अलजी को ध्यान में नहीं रखना है, अंकल जी को ध्यान में रखना है, अंकल जी बूढ़े हो गए, सटिया गए और असाध्य, अब ठीक नहीं हो पाएंगे, बूढ़े हो गए, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं कृमि ग्रंथि। तो कृमि क से कृमि ग्रंथि, क से कफज, और चिकि, इसका चिकित्सा हो जाएगी इसकी भेदन, खत्म, ठीक है। तो इतनी चीजें आपको याद करना है। फिर से एक बार मैं रिवाइज करवा देता हूं कि सन्धिगत नेत्ररोग नौ आपको कैसे याद करना है। पुष्पा को सन्धिगत नेत्ररोग हुआ, उसके बाद आपको डिकोड करना है पूयालस, उपनाह, पित्तस्राव, कफस्राव, रक्तस्राव, पूयस्राव, पर्वणिका, अलजी और कृमि ग्रंथि। पूयस्राव का दोष कैसे याद करोगे कि पहली व्याधि पहली त्रिदोष चली गई, और पौवा व से वेधन। उसके बाद पौवा पी के बोलते हैं ना कि आप भौंको, तो आ से बन जाता है उपनाहा, और भौंको भ से भेदन और क से कफज। उसके बाद चार हमारे स्राव हो गए, तो उसमें दोषिक अनुबंध तो हमारे व्याधि के हिसाब से हो जाएगा, पित्तज वाले में पित्तज, कफज वाले में कफज, रक्तज वाले में रक्तज और पूय वाले में त्रिदोषज, और तीनों जो चारों ही है ये हमारी असाध्य होती है। उसके बाद पर्वणिका, तो पर्व में छेद दिया तो छेदन, और हमारा जो पर जब छेदते हैं तो क्या निकलता है, रक्त निकलता है। उसके बाद अलजी, अलजी आपको याद नहीं करना है, आपको क्या याद करना है, अंकल जी, अंकल जी सटिया गए यानी सन्निपात, और जो एक बार सटिया जाता है ठीक नहीं होता यानी असाध्य। कृमि ग्रंथि, तो क से कृमि ग्रंथि, क से कफज, और चिकित्सा क्या होगी, भेदन, ठीक है। अब ध्यान रखना कि आपको इतनी चीजें याद होगी, अब ये ही आपका एक बेस बनने वाला है आगे के लिए। तो जो भी मैं आगे बताने वाला हूं, ठीक है, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। चाहे तो आप वीडियो पॉज करके अपनी नोटबुक में राइट डाउन करके अब भी मेरे साथ साथ खत्म करते जाइए, ठीक है। चलो अब बढ़ते हैं आगे। अब अब मान लो आपके एग्जाम में क्वेश्चन आ जाता है तो आप कैसे लिखोगे, ठीक है। देखो ध्यान रखना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट मैं बताने वाला हूं, क्योंकि जो आने वाली नेक्स्ट वीडियो उसमें मैं ये आपको पैटर्न नहीं बताऊंगा, फिर उसमें मैं बताऊंगा वैसे ही हमें लिखना है जैसे मैंने आपको संधिगत में बताया था, ठीक है। तो ये पैटर्न बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये आपको पूरे शालाक्य तंत्र में फॉलो करना है, ठीक है। चलो तो सबसे पहले क्या लिखना है, पूय स्राव, पूयालस, ठीक है, पूयालस। तो पूयालस में दोष, साध्य साध्यता और चिकित्सा, बहुत ही बेस बता रहा हूं। सबसे पहले यही आप लिखोगे, कोई भी व्याधि आपके आ जाएगी, उसका दोष क्या है, साध्य साध्यता क्या है और चिकित्सा क्या है। तो ऑलरेडी अब हमारा वो टेबल काम आएगा, ठीक है। तो दोष कौन सा था पूयालस में, पहले ही पता है, पहला ही त्रिदोषज, साध्य साध्यता क्या थी, साध्य था, और चिकित्सा क्या थी, पौवा यानी वेधन चिकित्सा। उसके बाद आपको लिखनी है परिभाषा। तो परिभाषा क्या बोले गए पूयालस की, कि नेत्र की संधि। अब ध्यान रखना हमारा ये सन्धिगत नेत्र होगा ना, तो डेफिनेशन स्टार्ट ही कहां से होगी, नेत्र की संधि। अगर वर्तमगत होता तो क्या लिखते हम, नेत्र के वर्तम में, अगर शुक्लगत होता तो लिखते शुक्ल भाग में, ठीक है। अब जितने भी आगे व्याधि आएगी मतलब सन्धिगत नेत्रों की, उसकी स्टार्टिंग ऐसे ही होगी, नेत्र की संधि में। उसके बाद देखना क्या होगा, ठीक है।
चलो देखते हैं कि नेत्र की संधि में प्रथम शोफ होकर, शोफ मतलब स्वेलिंग, शोफ होकर वह पाक के पश्चात गाढ़ा दुर्गंधित पूए का स्राव होता है, उसे पूयालस बोलते हैं। नाम में ही रखा गया पूया, ठीक है, पूय स्राव, पूयालस, ठीक है। तो नेत्र की संधि में पहले क्या होगा, शोफ होगा, स्वेलिंग होगी, उसके बाद वो पक जाएगा, फिर वहां से क्या गाढ़ा और दुर्गंधित पूय स्राव, पूय का स्राव होगा, जिसे हम पूयालस बोलते हैं। खत्म गेम, कुछ याद करने वाली बात नहीं है, समझने वाली बात है, ठीक है, कोई रट्टा नहीं लगेगा, ध्यान से समझेंगे। उसके बाद ये दो पॉइंट ध्यान रखना, ये लिखने ही लिखना है, यह त्रिदोषत साध्य व्याधि है, ठीक है, कैसे ऊपर वाले में देख के, और जो नेक्स्ट पॉइंट है वो लिखोगे सुश्रुत ने इसे वेदन साध्य कहा है, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट। तो ध्यान रखना, कुछ भी चीज आ जाए, कोई भी व्याधि आ जाए, चाहे संधिगत की, चाहे वर्तमगत की, चाहे शुक्लगत की, चाहे कृष्ण की, चाहे सर्व की, चाहे दृष्टि की, आपको ये पैटर्न फॉलो करना है। पहले दोष, फिर साध्य साध्यता, फिर चिकित्सा, फिर परिभाषा, फिर कौन से साध्य या कौन से असाध्य बोला गया, और उसके बाद लास्ट में कि सुश्रुत ने इसे मतलब उसकी चिकित्सा क्या बोली गई है। तो यह त्रिदोष साध्य व्याधि है और सुश्रुत ने इसे वेदन साध्य कहा है। उसके बाद अगर इसका मॉडर्न कोरिलेशन है तो आप यहां से देख सकते हैं कि आधुनिक मतानुसार इसे acute dacrocystitis कह सकते हैं। और acute dacrocystitis आपको थोड़ा सा मॉडर्न में भी पढ़ना है तो वो आप अपने बुक से या गूगल से पढ़ सकते हैं, ठीक है। अब चलते हैं दूसरा उपनाम। तो उपनाम में भी हम वही सेम ट्रिक अपना अपनाएंगे, दोष साध्य साध्यता चिकित्सा। तो ये तो क्वेश्चन देखने से पहले ही आप लिख देना कि दोष साध्य साध्यता चिकित्सा। तो दोष क्या है, आप भौंको, ठीक है। तो दोष क्या है इसमें बताओ जल्दी से। कफ, साध्य साध्यता, भाई साध्य होगी क्योंकि चिकित्सा कर रहा है, और चिकित्सा क्या है इसकी, भेदन, ठीक है। तो भौंको, भेदन और कफज। उसके बाद इसकी परिभाषा, तो परिभाषा क्या बोला गया कि नेत्र की संधि में, देखो परिभाषा कहां से स्टार्ट हुई, नेत्र की संधि में, ठीक है, बड़े आकार की, उसमें क्या था, शोफ हो रहा था, इसमें क्या था, नेत्र की संधि में बड़े आकार की तथा नहीं पकने वाली, उसमें पाक हो रहा था, इसमें पाक नहीं होगा, नहीं पकने वाली वाली कंडुयुक्त। अब कंडुयुक्त क्यों है, दोष इसमें कफ है, तो कफ जहां भी होगा वहां कंडु होगी, कंडुयुक्त और वेदना रहित। अब वेदना रहित क्योंकि इसमें क्या नहीं है, वात नहीं, अगर वात होती तो वेदना जरूर मिलती, ठीक है। अब यहां पर कफ है तो क्या होगा, कंडु मिलेगा, तो नहीं पकने वाली कंडुयुक्त और वेदना रहित ग्रंथि होती है उसे उपनाह बोलते हैं। simple, कोई दिमाग नहीं लगाना है, बिल्कुल दोष के हिसाब से ही लक्षण है, ठीक है, परिभाषा है। चिकित्सा देखो इसकी भेदन है, ठीक है। उसके बाद हम क्या पॉइंट लिखे कि यह कफज साध्य व्याधि है और सुश्रुत ने इसकी इसे भेदन साध्य कहा है, खत्म, ठीक है। बस इतनी चीज आपको याद करनी है। उसके बाद आ जाते हैं हम स्राव पे। तो स्राव हमारे कितने होते हैं, वात स्राव होता है क्या, नहीं होता है, ठीक है। कितने स्राव होते हैं, चार स्राव। कौन कौन से, पहले पित्तज, पित्त के बाद आता है कफ, कफ के बाद आता है रक्त, और रक्त के बाद आता है पूय स्राव। अच्छा ठीक है, चलो अब पित्त स्राव में देख लेते हैं। और स्राव इंपॉर्टेंट है, स्राव पे क्वेश्चन आ भी जाता है पांच नंबर में। पित्त स्राव, तो पित्त स्राव में भी वही चीज, दोष साध्य साध्यता चिकित्सा। तो पित्त स्राव नाम में इंडिकेट है, जो उसका दोष होगा वो पित्तज होगा, साध्य साध्यता असाध्य होगी, और चिकित्सा जब असाध्य तो चिकित्सा क्या करोगे, नहीं होगी चिकित्सा, ठीक है। इसकी देखते हैं इसकी परिभाषा क्या है कि नेत्र की संधि में, अब देखो परिभाषा वहीं से स्टार्ट हो रही है कि नेत्र की संधि में पीत वर्ण का, ठीक है, उष्ण तथा पतला स्राव होता है उसे पित्तज स्राव कहते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट, ठीक है, आपको याद रखना है, बस अपने नोट्स लिखते जाओ, ठीक है, ऐसे जैसा मैंने बोला कि बिल्कुल एज it is ऐसे ही आपको लिखना है। उसके बाद चलते हैं हम किसमें, कफज स्राव में। तो वही दोष, साध्य साध्यता, चिकित्सा। दोष क्या है, कफज है, साध्य साध्यता असाध्य है, चिकित्सा होगी नहीं क्योंकि असाध्य है, ठीक है। अब इसकी परिभाषा देखते हैं कि नेत्र की संधि में श्वेत पिच्छल, भाई कफ है तो वो अपने गुण दिखाए गए यहाँ, श्वेत पिच्छल गाढ़ा तथा वेदना रहित स्राव होता है उससे कफज स्राव कहते हैं, ठीक है। तो इतनी चीज आपको देखनी है कफज स्राव में। आगे बढ़ते हैं, ठीक है। अब आगे आता है रक्तज स्राव। दोष, साध्य साध्यता, चिकित्सा, ये तो आप रट लो, ठीक है। दोष क्या है हमारा, रक्त, साध्य साध्यता असाध्य, चिकित्सा है होती नहीं है, ठीक है। तो नेत्र की संधि में रक्तयुक्त उष्णा लिए हुए एवं अधिक मात्रा में पतला स्राव होता है उसे रक्तज स्राव कहते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट है रक्तज स्राव भी, ठीक है। तो ये भी आपको इतना ही चीज इसमें देखनी है। उसके बाद पूय स्राव, पूय स्राव में दोष, साध्य साध्यता, चिकित्सा, इसमें जो दोष होता है वो होता है हमारा त्रिदोषज यानी सन्निपात। और उसके बाद असाध्य साध्य साध्यता क्या है इसकी, असाध्य, चिकित्सा होगी नहीं। तो पूय स्राव में क्या बोला गया कि नेत्र की संधि में पाक होने पर वहां से पूय का स्राव होता है, नाम में ही रखा गया है, पूय का स्राव होता है, उसे पूय स्राव कहते हैं। तो ये हमारे चार प्रकार के स्राव खत्म हो गए। उसके बाद हम चलते हैं हमारा सेवन नंबर है जो पर्वणिका, ठीक है। अब पर्व में छेद दो, जैसे ही आपको पर्वणिका दिखे कहीं भी तो आपके दिमाग में क्या घूमना चाहिए, पर्व में छेद दो, छेद देंगे तो क्या निकलेगा, रक्त, ठीक है। चलो दोष क्या है इसमें, रक्त, साध्य साध्यता साध्य है, चिकित्सा है क्या, छेदन, तो पर्व में छेद दो, ठीक है। चलो आगे बढ़ो, परिभाषा देखते हैं। परिभाषा के में क्या बोला गया कि नेत्र की संधि में लाल वर्ण का, ठीक है। अब परिभाषा देखो हर की वहीं से स्टार्ट हो रही नेत्र की संधि में। नेत्र की संधि में लाल वर्ण का पतला वृत्त आकार यानी गोल शोफ होता है जिसमें दाहा और शूल होता है उसे पर्वणिका कहते हैं, ठीक है। तो ध्यान रखना लाल वर्ण, पतला और वृत्त आकार, ठीक है। तो ये चीज आपको याद रखनी है। और दाहा और शूल तो हो गए क्योंकि रक्त है, ठीक है। उसके बाद यह रक्तज साध्य व्याधि है और इसकी चिकित्सा सुश्रुत ने इसे छेदन साध्य बोला गया। तो ये जो पॉइंट है, पहला दोष, दूसरा साध्य साध्यता, तीसरी चिकित्सा, चौथी परिभाषा, फिर पांचवा और छठा, ये छह पॉइंट तो आपको रट लेने हैं। ये तो आंख बंद करके कोई भी व्याधि है पहले यही लिख लेना ब्लैक पेन से, उसके बाद लिखना इनके बारे में, ठीक है, पर्वणिका, ठीक है। अब हम देख लेते हैं अलजी, ठीक है। तो अलजी आपको याद नहीं करना है, आपको क्या याद करना है, अंकल जी। तो उसके बाद अब हम देख लेते हैं दोष, साध्य साध्यता, चिकित्सा, जैसे कि हमने ऑलरेडी और व्याधियों में देखा है। तो सबसे पहले हमको दोष लिखना है, फिर साध्य साध्यता, चिकित्सा। तो अंकल जी सटिया गए, सटिया गए का मतलब क्या है, सन्निपात, और साध्य साध्यता में असाध्य है, तो असाध्य है तो चिकित्सा होगी नहीं। उसके बाद है परिभाषा। परिभाषा क्या है कि नेत्र की संधि में लाल वर्ण का स्थूल वृत्त आकार का शोफ होता है जिसमें दाह और शूल होता है, उसे अलजी कहते हैं। अब जो लास्ट व्याधि थी पर्वणिका, उसमें और इसमें सिर्फ थोड़ा सा ही अंतर है, वो है सिर्फ आकार का। उसमें इसमें कैसा आकार है, मोटा आकार है, ठीक है, स्थूल मोटा आकार का वृत्ताकार का शोफ होता है जिसमें दाह और शूल होता है, उसे अलजी कहते हैं। तो सिर्फ और सिर्फ फर्क किसका आ जाएगा, हमारा स्ट्रक्चर का, यानी स्थूल और मोटा आकार का, वृत्त आकार का शोफ होता है, ठीक है। उसके बाद अब देख लेते हैं कि यह त्रिदोषज असाध्य व्याधि है और इसकी चिकित्सा तो होती नहीं क्योंकि क्या है, ये असाध्य है। उसके बाद हमारा जो लास्ट है वो है कृमि ग्रंथि। तो क से कृमि ग्रंथि, क से कफज। तो दोष, साध्य साध्यता, चिकित्सा। दोष इसका क्या है, कफज, साध्य साध्यता साध्य है, और चिकित्सा क्या है, भेदन। इसकी परिभाषा देख लेते हैं। परिभाषा क्या बोला गया कि नेत्र की संधि में अनेक प्रकार की कृमियां पड़कर कंडू खुजली होती है, छोटी छोटी ग्रंथियां पैदा कर देती है, उसे कृमि ग्रंथि कहते हैं। तो कृमि पता है, कृमि पड़ जाते हैं, ठीक है, नेत्र की संधि में, और जिसमें कंडू होती है और छोटी छोटी ग्रंथियां बन जाती है, तो उसे कृमि ग्रंथि कहते हैं, ठीक है। तो ये भी आपको याद करना है। उसके बाद यह कफज साध्य व्याधि है और सुश्रुत ने इसे भेदन साध्य बोला गया है, ठीक है। तो आप इसका थोड़ा सा मॉडर्न भी देख सकते हो, acute dacrocystitis और वगैरह, और ये कृमि ग्रंथि का आप मॉडर्न भी थोड़ा सा देख सकते हो। तो ये था आपका सन्धिगत नेत्ररोग। होप करता हूँ कि आपको समझ आया होगा। जो पैटर्न मैंने ये फॉलो करा है यही मैं आगे भी फॉलो करूँगा, लेकिन वहाँ पर सिर्फ मैं आपको नाम नाम याद कराऊंगा, वर्तमगत के, शुक्लगत के, कृष्णगत के, सर्वगत के और दृष्टिगत के। ये वीडियो थोड़ा सा लेट आया, लेकिन आने वाले वीडियो जल्दी जल्दी आएगा, थ्री से फोर डेज़ के अंदर में नेक्स्ट वीडियो आपकी आ जाएगी। तो जिसने भी अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दे और प्लीज़ लाइक कर दे करो यार, बहुत मेहनत लगती है एक वीडियो बनाने में, तो आपका एक लाइक बहुत ही मोटिवेट करता है ताकि मैं आगे और वीडियो आपके लिए बना सकूं, ठीक है। तो होप करता हूं आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ इसको लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। And thanks for watching, keep supporting, thank you.